नमस्कार किसान साथियों, मैं आपका अपना सचिन चौहान आपके अपने YouTube चैनल Apni Mitti में आपका स्वागत करता हूं। किसान साथियों, जैसे कि आप देख रहे हैं, आज फिर पहुंचे हैं एक पॉपुलर के खेत में। काफ़ी अच्छा ये पॉपुलर का प्लॉट, काफ़ी अच्छे पेड़ तैयार हो रहे हैं, काफ़ी अच्छा साइज ले चुके हैं, बड़ा प्लॉट। जिस किसान भाई का ये खेत है वो खैर कैमरे के सामने तो नहीं आए, क्योंकि बड़े सिंपल हैं, साधारण हैं, खेतीबाड़ी करते हैं, ज़्यादा पढ़े लिखे भी नहीं हैं, कैमरे के सामने आने में थोड़ा शर्माते हैं। चलिए खैर कोई बात नहीं, लेकिन मैंने उनसे जो बात की, जानकारी ली, वो मैं आप तक पहुंचा देता हूं, शेयर कर देता हूं। किसान साथियों, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, मैं थोड़ा नीचे एक बार मिट्टी भी दिखाना चाहूँगा इस खेत की। ये थोड़ी रेतीली मिट्टी है किसान साथियों। इन किसान भाई के पास यहाँ लगभग तीन एकड़ ये ज़मीन है और थोड़ी रेतीली मिट्टी, कमज़ोर ये ज़मीन। लेकिन इन्होंने एक काम बड़ा अच्छा किया हुआ है, इस खेत में इन्होंने बिजली का कनेक्शन लिया हुआ है, ट्यूबवेल जो है वो बिजली वाला है। तो इन किसान भाई से मेरी बात हुई थी कि क्यों पापुलरकीखेती ही इतनी बेस्ट है छोटे किसान के लिए, छोटे ज़मींदार के लिए जिसके पास ज़मीन थोड़ी है उसके लिए, और जैसे रेतीली ज़मीन है उसके लिए पापुलरकीखेती अच्छी क्यों रहती है। तो किसान भाई ने बड़ी अच्छी जानकारी दी और मैं चाहूँगा कि आप सभी तक ये बात पहुँचाई जाए, शेयर की जाए, क्यों पॉपुलर की जो खेती है वो छोटे काश्तकार के लिए, छोटे किसान के लिए बड़ी लाभदायक सिद्ध होती है। किसान साथियों, जैसे कि आप देख रहे हैं, पेड़ काफ़ी अच्छे तैयार हो रहे हैं, काफ़ी अच्छा ये साइज ले चुके हैं, आकार ले चुके हैं, नो डाउट। कम से कम ये पेड़ बीस से बाईस इंच, बाईस इंच से कम नहीं होगा। और भी दिखाना चाहूँगा मैं आगे बढ़कर आपको, देख सकते हैं इसको भी आप, बाईस इंच से कम नहीं होगा और काफ़ी अच्छी ये हाइट ले चुके हैं पेड़, ऐसी बात नहीं। अच्छा प्लॉट तैयार हो रहा है, लगभग तीन एकड़ ये ज़मीन यहाँ किसान भाई की, दूर तक आप देख सकते हैं, बड़ा प्लॉट, एक खेत ऊपर। तो किसान साथियों, किसान भाई ने जो महत्वपूर्ण जानकारी दी अब उसको शेयर करते हैं, जानते हैं। किसान भाई ने बताया कि जैसे थोड़ी ज़मीन है और रेतीली ज़मीन है, क्योंकि रेतीली ज़मीन है थोड़ी कमज़ोर होती है, उसमें उतनी अच्छी फसल नहीं निकल पाती और जो खाद बीज दवाई लेबर मजदूरी वो काफ़ी महंगी पड़ती है। ओवरऑल अगर बात करें कि पूरा साल पूरा सीज़न मेहनत करने के बाद गेहूं या चावल की फसल, जिसे जीरी या धान की फसल बोलते हैं, उसमें उतनी अच्छी इनकम नहीं हो पाती। एक एकड़ से जैसे कमज़ोर ज़मीन है, मुश्किल से उसमें से पैंतालीस हज़ार तक की जो जीरी होती है, चावल की फसल, वो तैयार होती है। और अगर उसके ऊपर खर्च लगाएं, लागत लगाएं, तो लागत काफ़ी अच्छी आ जाती है, क्योंकि डीजल पेट्रोल भी लगता है, खाद दवाइयाँ भी डलती हैं, बीज भी लेना पड़ता है, टाइम टाइम पर निलाई गुड़ाई भी करानी पड़ती है, उसे कटवाना भी पड़ता है। तो कुल मिलाकर उसमें इनकम कम होती है और कई बार अगर फसल में बीमारी आ जाए तो वो इनकम भी शायद कई बार हाथ से चली जाती है और घर के गुजारे चलाने भी मुश्किल हो जाते हैं। तो किसान भाई ने बताया कि मैं एक साथ अपने तीन एकड़ ज़मीन में पॉपुलर के पेड़ लगाता हूँ और जब भी मेरा प्लॉट कटता है, जब भी मेरे पेड़ तैयार होते हैं, पेड़ कटते हैं, एक ही साथ वो कटवाते हैं। और जब भी कटवाते हैं, मान लीजिए सपोज़ कीजिए आज के टाइम का जो रेट है लगभग चौदह सौ, साढ़े चौदह सौ रुपये पर क्विंटल चल रहा है। उस हिसाब से उन्होंने बताया कि जी मेरा एक एकड़ से आराम से चार लाख तक का पेड़ पॉपुलर तैयार हो जाता है। It means तीन एकड़ से हो गए ग्यारह से बारह लाख रुपए आराम से। तो किसान साथियों, अब आप बताइए, क्या कोई किसान भाई जिसके पास थोड़ी ज़मीन है और ऐसी कमज़ोर ज़मीन है, क्या वो एक साथ दस से बारह लाख रुपए जोड़ सकता है फसल में? शायद नहीं। और यही कारण है कि आजकल किसान भाई पापुलर की खेती की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं, पापुलर की खेती की तरफ वो बड़ा ध्यान दे रहे हैं। तो किसान भाई की बात मुझे अच्छी भी लगी, क्योंकि महंगी लेबर को देखते हुए, खर्चों को देखते हुए, बीमारी सीमारी को देखते हुए, मौसम की मार को देखते हुए मुझे लगता है पॉपुलर ऑप्शन अच्छा रहेगा। एक साथ इकट्ठे ही लाखों रुपए की फसल लकड़ी कट जाती है, किसान भाई को काफ़ी लाभ हो जाता है। किसी ने अपना मकान बनाना है, बच्चों की शादी करनी है, घर में कोई भी फंक्शन करना है, अदरवाइज़ थोड़ी थोड़ी ज़मीन में एक साथ इतने पैसे किसान कभी भी इकट्ठे नहीं कर सकते, किसान कभी भी इतने पैसे नहीं जोड़ सकते। इसलिए किसान भाई आजकल पॉपुलर की खेती करना चाहते हैं, पॉपुलर के पेड़ की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं। तो किसान साथियों, मुझे किसान भाई की बात अच्छी लगी और आप लोगों तक पहुंचाना भी ज़रूरी था। तो जो किसान भाई थोड़ी थोड़ी ज़मीनें रखते हैं या जिनके पास ज़मीन ज़्यादा अच्छी नहीं है, कमज़ोर है, उनके लिए पॉपुलर एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। लेकिन अच्छी नस्ल के, अच्छी किस्म के पेड़ लगाएं, अच्छी दूरी पर लगाएं, जैसे यहाँ किसान भाई ने एक प्रॉपर उचित गैप पर लगाए हुए। तो किसान साथियों, आज का जो संदेश था कि पापुलर की खेती हमें क्यों करनी चाहिए, कैसे ये छोटे किसान कार किसान के लिए लाभदायक सिद्ध होती है, कैसे एक छोटे काश्तकार को ये लाभ पहुंचाती है, कैसे उसके घर का पालन पोषण करती है। तो किसान साथियों, आज की जानकारी, आज का संदेश, आज का मैसेज आपको कैसे लगा, ये आप हमें वीडियो देखकर लाइक कमेंट करके ज़रूर बताएं। और नए साथियों से मैं कहना चाहूँगा, चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल से जुड़े रहें। भविष्य में और भी आपके लिए इससे भी अच्छी अच्छी महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आएंगे। धन्यवाद।